जज साहब की हरकत से न्यायपालिका शर्मसार, माफ़ी मांगी। जी हाँ, थंबनेल आपने देखा होगा, थंबनेल बड़ा स्पष्ट है। एक तरफ cji dy Chandrachud साहब जो supreme court के मुख्य न्यायाधीश हैं, वो चाहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को न्याय मिले, सस्ता, सरल, सुलभ, जल्द न्याय मिले, जस्टिस हो, फेयर जस्टिस हो, फेयर जजमेंट्स हों, फेयर आदेश हों। वहीं ये देखने में आ रहा है कि कुछ जो जज हैं वो उनका जो अनुसरण उनको करना चाहिए वो उस तरीके से काम नहीं कर पा रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले की बात है, कुछ समय पहले की एक खबर आई थी, छः जज जो हैं वो एक साथ उनको बर्खास्त कर दिया गया था। अभी पिछले दिनों एक खबर आई थी कि एक जज साहब थे, उनको बर्खास्त कर दिया गया। तो dy Chandrachud साहब का जो सपना है, सबको सस्ता, सरल, सुलभ, जल्द न्याय मिले, अच्छे आदेश हों, अच्छे फैसले हों, उसमें कुछ जज जो हैं कभी-कभी ऐसी चीज़ें कर देते हैं, वो उनको नहीं करना चाहिए। जिस पद पर वो बैठे हैं उनकी गरिमा का उनको ध्यान रखना चाहिए, लेकिन फिर भी वो कर देते हैं। ऐसा ही एक मामला आज आपसे डिस्कस करेंगे। मामला लगातार सुर्खियों में बना हुआ है, सोशल मीडिया पर, न्यूज़ पोर्टल्स पर, न्यूज़ में, सब में बहुत ज़्यादा इसको देखा जा रहा है, सुना जा रहा है। शायद आप लोगों तक पहुंचा हो, शायद नहीं पहुंचा हो, तो इसलिए Chaudhari Legal Associate के इस प्लेटफॉर्म से आप लोगों तक इस वीडियोस को, इस पूरे मामले को आपसे डिस्कस करेंगे, आपसे शेयर करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले CJI से आपको प्रणाम, नमस्कार, अभिवादन। CJI साहब का मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और आप लोग जानते हैं कि ऐसा क्यों है। CJI साहब जब से उन्होंने कारोबार संभाला है, supreme court से लेके high court से लेके ट्रायल कोर्ट्स की बात करें तो बेहद अच्छा माहौल है, अच्छे जजमेंट्स आ रहे हैं, फेयर जजमेंट्स आ रहे हैं, बहुत जल्दी त्वरित जो है वो न्याय हो रहा है। supreme court के CJI जो हैं dy Chandrachud, उन्होंने कुछ समय पहले कहा था कि जज डरें नहीं, बिना डरे अपने आदेश दें। इसके बाद बहुत अच्छे जो पूरे देश भर से आदेश आपको देखने को मिले, चाहे हाई कोर्ट्स हों चाहे ट्रायल कोर्ट्स हों, बहुत ही बेहतरीन आदेश आपको देखने को मिले। इन आदेशों के बीच में एक जो बहुत बड़ी खबर आ रही है वो छत्तीसगढ़ से आ रही है। सोशल मीडिया पर जो मामला जो चल रहा है, जो वायरल हो रहा है, मैं पहले आप उसको डिस्कस कर दूं। Social media, electronic media, print media, हर जगह पर इस मामले को आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। वहीं से हम हमारा जो जो स्रोत हैं खबरों के, वहीं से हम भी लेते हैं और जो भी खबर आप लोगों तक पहुंचानी होती है, जो लगता है कि न्यायिक दृष्टिकोण से बेहद ज़रूरी है, उसको आप तक पहुंचाते हैं। तो यहाँ पर जो सोशल मीडिया और प्रिंट मीडिया में है वो ये है कि छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर के जिला न्यायालय में कार्यरत कर्मचारी को कनिष्ठ महिला जज धारणी राणा ने थप्पड़ मारा। न्याय का न्यायपालिका पर यह बड़ा सवाल है। एक जस्टिस हैं, एक जज हैं, कनिष्ठ प्रभाग की जज हैं धारणी राणा, उन्होंने अपने ही एक कर्मचारी को, फोर्थ ग्रेड एम्प्लॉई बताए जाते हैं, चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी हैं, उनको थप्पड़ मारा।
तो चतुर्थ श्रेणी का श्रेणी कर्मचारी जो है, इनका नाम है भृत्य अमीर टंडन, जिनको थप्पड़ मारा गया है। छत्तीसगढ़ न्यायिक कर्मचारी संघ के प्रांत अध्यक्ष युद्धेश्वर सिंह ठाकुर, जिला अध्यक्ष आशुतोष शर्मा ने बताया है, जो सोशल मीडिया की, जो प्रिंट मीडिया की खबरें हैं, वहाँ पर इनके हवाले से जो खबरें छपी हैं वो ये हैं कि बुधवार शाम को पंचम व्यवहार न्यायाधीश धारणी राणा के पास हस्ताक्षर के लिए ये जो कर्मचारी है फ़ाइल लेकर गया था। इस फाइल में उनको साइन कराने थे, उन साइन कराने को वो गया अपना जो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी था। जज साहब का मूड पता नहीं किस बात से ख़राब था और उन्होंने उस चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी को चांटा मार दिया, थप्पड़ मार दिया। जब थप्पड़ मारा तो पूरे में ये मामला जो है चंद मिनटों में ही फैल गया और जब चंद मिनटों में ये मामला फैल गया तो वहाँ की जो एसोसिएशन थी, जो यूनियन थी, कर्मचारियों की भी यूनियन होती है न्यायालयों के अंदर, तो उनकी जो यूनियन थी उसकी बात जो है प्रदेश अध्यक्ष तक पहुँची, प्रांत के जो अध्यक्ष हैं वहाँ तक पहुँची। उसके बाद जो वहाँ के जिला के अध्यक्ष हैं कर्मचारी यूनियन के, वहाँ तक बात पहुँची। इसके बाद तब जो जो भी वहाँ कर्मचारी थे, सारे कर्मचारी जो हैं एक साथ काम छोड़कर चले गए। सभी कर्मचारियों ने काम बंद कर दिया और प्रदर्शन किया। जब मामला आगे बढ़ा तो उस पूरे मामले को जो वहाँ के जिला न्यायाधीश हैं, मैं बता दूँ नाम उनका, अब्दुल जाहिद कुरैशी, उनके पास मामला पहुँचा। तो जैसे ही मामला पहुँचा तो तुरंत उन्होंने दोनों पक्षों को अपने पास बुलाया, पूरी जो घटना थी उसको सुना। दोनों पक्षों को सुनने के बाद उन्होंने जो महिला जज थी धारणी राणा, उनसे कहा कि आप माफ़ी मांगिए। धारणी राणा ने हालांकि इस मामले में माफ़ी मांग ली है, उन्होंने समझौता, जिला जज साहब ने इस पूरे मामले में समझौता करा दिया है और मामला जो है ये ख़त्म कर दिया है। तो मामला जो भी है वो ख़त्म हुआ, अच्छी बात है। न्यायालयों में काम होना चाहिए, न्यायालयों में इस तरीके के विवाद नहीं होना चाहिए। तो जिला जज साहब ने जो सूझबूझ से जो काम लिया, पूरे मसले को ख़त्म कर दिया, अच्छी बात है। लेकिन सोचकर देखिए कि न्यायिक अधिकारी का एक चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी को चांटा मारना कहाँ तक जायज़ है। न्यायिक श्रेणी के जो अधिकारी होते हैं वो फर्स्ट क्लास के ऑफिसर बोले जाते हैं। एक फर्स्ट क्लास का जो ऑफिसर होता है, एक चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी को वो चांटा मारता है, ये उसके प्रोटोकॉल के ख़िलाफ़ है, उसकी गरिमा के भी खिलाफ़ है। और जो उनका एक दायरा होता है उस दायरे से बाहर उनको नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वो न्यायिक अधिकारी हैं और समाज के बहुत सारे लोग उनको फॉलो करते हैं, उनका अनुसरण करते हैं। तो इससे गलत मैसेज, गलत संदेश भी समाज में जाता है। तो हालांकि इस मामले में फ़ैसला हो गया है और दोनों पक्षों में समझौता हो गया है, सभी जो जो इनकी यूनियन थी वो वापस काम पर लौट गए हैं, लेकिन मामला सुर्खियों में बना हुआ है, मामला बहुत वायरल हो रहा है। और मैं यहाँ से जो भी न्यायिक जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, चाहे वो कर्मचारी हों, चाहे वो न्यायिक जस्टिस हों, जज हों, मैं उन सबसे यहाँ से अपील करना चाहूँगा कि न्यायालय जो होता है वो एक परिवार की तरह होता है। जज हों, चाहे वो उनके क्लर्क्स हों, पेशकार हों, बाबू हों, चाहे वो वकील हों, चाहे वो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी हों, वो सब मिलकर के एक परिवार बनता है और पूरे परिवार का दायित्व बनता है कि जो लिटिगेशन लिटिगेशन जो होते हैं, जो वाद होते हैं, उनके जो वादकारी होते हैं, उन लोगों को वो न्याय दें, जल्दी न्याय दें, अच्छा न्याय दें और फेयर जजमेंट्स दें और इन सबको मिल कर के वो एक परिवार की तरह से काम करना होता है। तो आपस में विवाद जो है उससे बचें, विवाद ना करें, परिवार की तरह काम करें, मिलजुल कर रहें। बस यही संदेश मैं यहाँ से देना चाहता हूँ। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को शेयर करना ना भूलें और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद।